अगर कल को कोई बच्चा आपके सामने चोटिल पड़ा हो तो आप उसे फौरन अस्पताल लेकर जाएँगे और उसकी जान बचाएँगे। पर लाखों बच्चों की जान हर साल जाती है, बचाई जा सकने वाली बीमारियों से, और किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंगती। बाल दिवस की शुभकामनाएँ। उम्मीद है कि आपका दिन खुशनुमा बीते, बचपन की तरह। और अब कुछ अफसोस भरी बातें, जैसे कि निमोनिया की स्पेलिंग पी से क्यों शुरू होती है, एन से क्यों नहीं, और क्यों निमोनिया के कारण एक साल में भारत में एक लाख अट्ठावन हजार एक सौ छिहत्तर बच्चों की जान गई, या फिर डायरिया को बोलते और लिखते समय उल्टी और दस्त क्यों याद आ जाते हैं, और क्यों ये भी एक लाख दो हजार आठ सौ तेरह बच्चों की जान ले चुका है भारत में। एक चौका चौका, विकेट विकेट विकेट। अगर क्रिकेट देखते हैं तो याद होगा, क्रिकेट में भारत बांग्लादेश के छक्के छुड़ाया हुआ है। Asia cup, Nidahas trophy, world cup 2007 को छोड़कर, क्योंकि वो तो हुआ ही नहीं था, सभी जानते हैं। लेकिन निमोनिया और डायरिया से बचाव की बात करें तो बांग्लादेश हमसे बहुत आगे है। भारत दुनिया में सबसे ज्यादा बोझिल देश है निमोनिया और डायरिया से बच्चों की मौत के नजरिए से, और हम नंबर वन बहुत लंबे मार्जिन से हैं। आप ये जरूर कह सकते हैं कि हमारी आबादी भी तो कितनी है, और हाँ है, लेकिन नहीं, क्योंकि प्रति हजार बच्चों के नंबरों में भी हम बहुत फिसड्डी हैं। 2030 तक अंदाजन सत्रह लाख दस हजार बच्चे निमोनिया और डायरिया का शिकार हो जाएँगे। सत्रह लाख दस हजार भावी चैंपियंस, सत्रह लाख दस हजार बच्चे जो कि दुनिया बदल भी सकते थे और बदलते भी। पता है बच्चों की मौत का दुख सबसे ज्यादा क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ये बिना किंतु परंतु पोटेंशियल दर्शाते हैं, जबकि ये बचाई जाने वाली बीमारियों से है। वैक्सीन भी उपलब्ध है, एंटीबायोटिक्स मात्र तीस रुपए की, पर फिर भी जाने जा रही हैं। और हमारे पास तो प्रॉपर डेटा भी नहीं है कि हम आगे कैसे बढ़ें। साधारण उपाय जैसे स्तनपान, साबुन से हाथ धुलना, ओआरएस, मेडिकल सेंटर के आसपास होना और जिंक सप्लीमेंट्स भी रामबाण सिद्ध होते हैं। वैक्सीन्स तो जरूर, लेकिन वो क्या है ना, इससे कोई माइलेज नहीं मिलता। औरों की तो क्या कहूं, मैं खुद ही पंडित नेहरू के बारे में बात करना चाहता था आज, लेकिन शायद ये उपयुक्त है कि उनके जन्मदिन पर उनके चहेते बच्चे और भविष्य के बच्चों के बारे में बात की जाए, क्योंकि वो चाचा नेहरू थे और रहेंगे। इस बाल दिवस सबसे पहले उन सभी को जो कि निमोनिया और डायरिया के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, उनको सलाम। इस अभिशाप के खिलाफ विजय भवा। और आपको हैप्पी बाल दिवस। बड़े होने की कोई जरूरत नहीं है, ये पूर्णतः एक साजिश है। लेकिन अगर आप फंस ही चुके हैं तो चलिए एक बेहतर जहां बनाएं। सबसे पहले खुद समझें और फिर दूसरे को समझाएं।